Kangana Ranaut को किया गया समन, सिख समाज को बताया था खालिस्तानी। नमस्कार, मैं गुरलीन और आप देख रहे हैं न्यूज़ 28। ऐसा क्या हुआ जिस वजह से कंगना रनौत को समन किया गया, इस बात को जानने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें। जी हाँ, अभिनेत्री कंगना रनौत को दिल्ली विधानसभा शांति और सद्भाव समिति के द्वारा समन किया गया है। बता दें कि कंगना को 6 दिसंबर दोपहर 12 बजे समिति के सामने पेश होने के लिए भी कहा गया है। मोदी सरकार के कृषि कानून वापस लेने के बाद कंगना रनौत ने किसान आंदोलन की तुलना खालिस्तानी आंदोलन से की थी। इस विवादित बयान के बाद उनके खिलाफ अलग-अलग राज्यों से एफआईआर भी दर्ज की गई है। कंगना रनौत ने किसान मुद्दे को लेकर अपने फेसबुक अकाउंट में एक विवादित पोस्ट में लिखा था, खालिस्तानी आतंकवादी आज भले ही सरकार का हाथ मरोड़ रही हो, लेकिन उस महिला यानी इंदिरा गांधी को नहीं भूलना चाहिए जिसने अपनी जूती के नीचे मच्छरों की तरह कुचल दिया, मगर देश के टुकड़े नहीं होने दिए। उनकी मृत्यु के दशक के बाद भी आज भी उनके नाम से कांपते हैं ये। इनको वैसा ही गुरु चाहिए। उन्हें नरेंद्र मोदी द्वारा कृषि कानून वापस लिए जाने पर काफी निराशा हो रही है, जिसके चलते वह इंस्टाग्राम स्टोरीज पर अपनी निराशा बयां करती है और लिखती हैं कि दुखद, शर्मनाक और सरासर गलत, अगर संसद में बैठी सरकार के बजाय गलियों में बैठे लोग कानून बनाना शुरू कर दें तो यह भी एक जिहादी देश है। तो जैसे कि अभी मैंने आपको कंगना रनौत के विवादित बयान आपके सामने रखे, आपको क्या लगता है कंगना रनौत कितने हद तक सही हैं और कितने क-, हद तक गलत हैं, ये हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तब तक के लिए नमस्कार।